हेलो एवरीवन वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल वियर समगेडमी दैस्पिरिट आफ एड्यूकेशन लास्ट लेक्चेर में मैंने आपका फॉंक्शंस यह चैप्टर फिनिश कर दिया और आज मैं स्टार्ट करने वाला हूं फिफ्ट चैप्टर दैडिस वॉर्ट लोक के अंदर problem होता है या कई लोग इस लोकस के concept को समझ ही नहीं पाते है ठीक है तो लोकस exactly क्या होता है अगर मैं बात करेंगे definition के बारे में so locus is a set of points which satisfy some geometrical condition को समझाबर में क्या बोल रहा हूं लोकस is a set of points which satisfy some geometrical condition मत्तब लोकस क्या होता है सेट आप पॉइंस बहुत सारे points होते हैं और वो सारे points एक particular geometrical condition को satisfy करते हैं तब उस पूरे concept को पूरे सिनारियों को हम क्या बोलते हैं लोकस जैसे मैं example देता हूं exactly मानलो मेरे पास एक circle है बराबर आपको पता है कि यहाँ पर एक point होगा यहाँ पर point होगा मत्तब circle बना तो infinite number of points होंगे circle के उपर है की नहीं सारे क्या होंगे infinite number of points तो मैं यहाँ पर कुछ ही point ले रहा हूं तो क्या ले लिए पहले point को ले लिए मैंने x1, y1 दूसरे point को ले लिए मैंने for example x2, y2 से coordinates हैं तिसरे point का coordinate ले लिए मैंने for example x3, y3 नाम भी देता हूं this is a, b, c, d d का ले लिए मैंने बोलो क्या हाँ पर x4, y4 and so on फिर d के बाद आ जागा e, फिर f, फिर h, फिर i, फिर j, फिर k मैं ऐसे मैंने कुछ points ले लिए और माल लो कि जो मेरा center है बोलो क्या है ओ बराबर माल लो किसी ने बोला कि यहां पर इस particular circle का radius है राइट इस particular circle radius है माल लो दिया है मुझे five centimeter क्या दिया है बोलो five centimeter तो अगर radius five centimeter होता क्या है कि circle के center से circle के उपर तक के point का distance तो circle के उपर बहुत सारे points a,b,c,d,e,f,g,h,ij,k यह सारे points circle के उपर ही तो है अगर मैंने बोला o से a का distance वो क्या होगा आपका radius then o से b का distance वो भी क्या होगा radius o से c का distance o c that is radius बोलो o से d का distance again radius o से e का distance again radius सब ध्यांस देखो सब लोगों क्या बोल रहा हूं o से f का distance यह भी radius है क्योंकि सब point क्या है circle के उपर हैं तो कहने का मतलब यहां पर मेरा यह है कि o g o h o i o g जी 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 बोल रहा हम then o k perfect यह सारे बोलो क्या है radius सोचो point पहले वाले मैं x1, y1 है चुकि अलग point है फिर भी जब आप o यह निकाल रहे हो that is equal to 5 cm ही आ रहा ना क्योंकि o is the radius 5 cm रहा लेकिन जब आपने x2, y2 लिया यह different point है उसके बद जब आपने o और b के बीच का distance निकाला तो भी 5 cm है चुकि एक circle के अंदर different radius नहीं होते हैं सब radius सेमी होते हैं जब आपने x3, y3 लिया और जब आपने o से c के बीच का distance निकाला again मुझे 5 cm आ रहा है x4, y4 लिया again आपने निकाला o से d के बीच का distance तो भी 5 cm आ रहा है तो o e का भी distance 5 cm, o f का भी distance 5 cm, o g का भी distance 5 cm क्योंकि सब radius है तो मेरे कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि मेरे पास इतने सारे points है और इस सारे points एक condition को satisfy कर रहे हैं और वो condition क्या है जी हाँ radius is equal to 5 समझा रहे तो मैंने क्या बोला, if right now, to Locus मतलब Locusism, set of points which satisfies some geometrical condition the set of points मतलब कौन गों है x1 y1 x2 y2 x3 y3 x4 y4 x5 x5 y5 x6 y6 and so on infinite number of points है और इस सारे कि सारे points radius इस दिक को satisfy कर रहे हैं तो इस पूरे स्तिनारियों को हम क्या बोलते हैं जी हाँ लोकस कोई diagram नहीं है लोकस कोई बोल देंगे कि कोई formula नहीं है यह concept है कि अगर आप पास कुछ point है set of points है वो सारे points एक geometrical condition को satisfy कर रहे हैं तो इसे को हम क्या बोल देंगे लोकस और इन सारे points को in general हम क्या दिखाएंगे एक्स कॉमा वाइस से जो कि क्या होता है point of locus बोलो क्या होता है point of locus confirm क्यों कि मेरे पास x1 y1 x2 y3 x3 x1 y1 x2 y2 x3 y3 x4 y4 and so on मेरे पास बहुत सारे points है तो अगरे मेरे पास infinite number of points है तो मैं infinite number point बोलने जाओंगा मैं क्या बोल दूँगा x, y in general that is my point of locus थामेशा इस chapter में point of locus के आपका x, y जो की हर एक point को represent करेगा मतलब xy की value x1 y1 भी है x2 y2 भी है x3 y जो दिल करें वो बोलो मेरा xy वो सब है क्योंकि xy इस circle के उपर infinite number of points है और वो सारे infinite number of points को कौन रिप्रेजंट कर रहा है x, y मालों है पर एक point ले लिया that is 1, 2 तो यह किसकी value है x, y की value है मालों है पर एक point ले लिया 5, 6 यह किसकी value x, y की value देखा आपने इसको हम बोलते point of locust clear अब ध्यान देना इस point of locust का use करके हमने equation of locust equation a locust क्या पर Reflective छाहने why, नियुक्ता देखा ठील करें अगर मेरा लोर्ग्स चाहने सरकल है तो किसी ने बोला कि point of locust निकालना है मतब किसंने लेकि.." किसका यूज्स करके लोकस का यूज्स करके तो इसके लिए कुछ steps है ध्यांद्रां तो equation of locust के लिए कुछ steps है the first step is what सबसे पहले क्या बोलोगे जब कभी बोलेगा कि find that question of locust आख बंद करके सबसे first step अब लिकोगे let pxy be a पॉइंट on the locus क्योंकि सारे पॉइंट को हम एक जनरल पॉइंट से रिप्रिसेंट करेंगे उसको हमने क्या बोल दिया फिर सेकेंड हम क्या लेंगे बोलो सेकेंड सेकेंड हम लेंगे write some geometrical condition, तो write geometrical, geometrical condition अब बोलो के सर यह geometrical condition मतलब ज Pin厲害 is equal to 5, कहों भी कुछ और बोलेगा कि मेंदा locally यह सै कोई सेकेंगे validate जोइंट 2. nua भी है तो पी से इक्वल डिस्टनस पर है, मतलब मैं क्या बोलूँंगा पी ऐस इकोल पी तो बी temat ब मैं यह ब्लूँगा जात है समझ गए उसके बाद step number 3 convert geometrical condition into x and y मतलब आपके पास जो भी geometrical condition होगा उसको किसमें convert करोगे yes in terms of x and y and last step simplify कर दोगे क्या कर दोगे बो simplify तिये चार स्टेप परफॉर्म कर दो first step let pxy be a point of the locust कब जब कभी भी आपको निकालना होगा equation of locust second step write down the geometrical condition third step convert your geometrical condition into x and y after that simplify the equation simplify कर दिया काम खत्म clear सबको इतना very good तिये basic concept था बोलो किसके रिगार्डिंग locust के रिगार्डिंग एक चीज़ और मैं आपको सिखाता हूँ जिसके हम बोलते हैं shift of origin बोलो क्यों होता है shift of origin ये एक नया concept है मैं आपको सिखाता हूँ फिर आगे चलते है shift of origin अब ध्यान से सुना shift of origin होता क्या है मान लो कि हमारे पास ये एक x-axis and y-axis है ठीक है and ध्यान दो पहले मैं इसको लिख देता हूँ सौ हमारे पास ये मेरा x है ठीक है और ये बोलो क्या है आपका y-axis है तो ये मेरा x और y-axis है origin बोलो क्या है अब क्या हुगा इसकी origin को मैं shift करता हूँ देखा आपने इसकी origin को मैंने का कर दिया बो shift कर दिया shift कर दिया मतलब origin पहले यहाँ पे था अब यहाँ पे आ गया समझ में आ रहा है ओके इसको बोल दो x- y- और इसको बोल दो o- ठीक है पहले क्या था x-y पहले क्या था x-y अब बोलो क्या हो गया x- y- मतलब origin O से उठ करके यहाँ पे shift हो गई है इसको बोलते है shift of origin मतलब अगर कोई point मालो कोई point यहाँ पे था that is P ठीक है point P है so point P का जो coordinate था इस cap जो आपका पूराना वाला x-axis और y-axis है एक है x-axis एक है y-axis और coordinates होंगे बोलो क्या होंगे old coordinates ध्यांद रहां old coordinates को मैं दिखाऊंगा यहाँ पे small x, small y से और जो new coordinates होंगे ध्यान देना new coordinates उसको मैं दिखाऊंगा किस से capital x, capital y से तो small x small y मतलब आपका x और y के respect में है और capital x capital y मतलब आपका x- and y- के respect में तो जो point P है धांदरम जो point P है यहाँ पे उसकी value जो old x-axis y-axis था उसके हिसाब से कुछ और होगी और जो new coordinate है new x-axis y-axis उसके हिसाब से कुछ और होगी समझ गया ना तो कभी-कभी यहाँ पे क्या बोलते हैं कि point P मेरा old यह है तो new निकालो या new दे करके old पूशता है एक बात और एक बात और यहाँ पे आपको origin भी देगा तो जो आपका origin पहले था एक जो आपका origin पहले था बोलो origin पहले क्या था आपका जी हाँ 0,0 जब वो shift होगा तो बोलो क्या हो जाएगा h, kp समझे सब लोग यह मेरा old है और यह बोलो क्या है आपका new तो old के हिसाब से point P की value कुछ और new के हिसाब से point P की value कुछ और होगी तो जब कभी भी आपको old P बोलेगा तो भी आप कैसे निकालना है old new P बोलेगा तो भी कैसे निकालना है तो उसके लिए formula है तो formula कहा है धंदना small x is equal to capital X plus H and small y is equal to capital Y plus K so this is the relation between old coordinates, new coordinates and origin so small x small y यहां पर क्या है बोलो old coordinates capital X capital Y यहां पर क्या है बोलो new coordinates और h, k यहां पर क्या है जी हाँ it is what origin तो जब कभी भी इस question से related कोई भी question आएगा यादखना तीनों में मतलब old coordinate, new coordinate और origin तीनों में सिर्फ कोई भी दो value दे देगा आपको old और origin देगा आपको new coordinate पूछ देगा new coordinate origin देगा old coordinate पूछ देगा या old और new दे करके origin पूछ देगा समझ गए बस आपको यही फॉर्मलाइस करना है बस आपको समझना पड़ेगा कि कौनसा old है कौनसा new वहां पर बोलें यह old coordinate और यह new coordinate confirm यह पूरा concept था जो कि मैं आपको explain कर दिया लोकस से related जो कि first exercise ने पूरा concept आने वाला है सो मिलते हैं next video में एक नए concept मतलब पूरे question के साथ में तब तक यह पूरा पूरा concept अच्छे सीखो और कोई doubt होगा तो मुझे comment box में comment करके पूछो so thank you so much for watching this video मिलते हैं next video में bye bye